Hello MSc, welcome back to my channel. तो आज हम लोग आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, तो आईआर SPECTROSCOPY हमने स्टार्ट की थी, लेक्चर एट्थ पे हम पहुँच चुके हैं। तो आज के लेक्चर पे हमने बात करनी है फैक्टर्स अफेक्टिंग वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी, यानी कि हम उन फैक्टर्स पे आज बात करेंगे। अप्रॉक्स हमारे पास सिक्स और सेवन फैक्टर्स हैं, सारे एग्जाम्पल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू से सब चीजों की हेल्प से हम लोग देखेंगे कि वो जो फैक्टर्स की बात मैं आपको कर रही हूँ वो फैक्टर्स आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू को कैसे अफेक्ट करते हैं। ओके, तो देखो ना, सिंपली मैंने लास्ट लेक्चर पे भी जब आपको बताया था bond strength and force constant का जो लेक्चर मैंने बनाया था, वहाँ भी मैंने बताया था कि इनिशियली तो सिंपल आप हुक्स लॉ की हेल्प से चेक कर लेते हैं कि आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को कौन-कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, क्योंकि हुक्स लॉ क्या बोलता है, हुक्स लॉ बोलता है कि जो ये आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी है ये किसके इक्वल है, one over two pi C, root में आपका क्या लग जाता है, के अपॉन न्यू, यानी कि आपकी जो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी है वो आपके किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, के के, यानी कि फोर्स कांस्टेंट, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है न्यू, यानी कि अगर आपके पास के की वैल्यू ज्यादा है, के क्या होता है मैंने बताया था फोर्स कांस्टेंट, फोर्स कांस्टेंट या फिर आप बॉन्ड स्ट्रेंथ बोल सकते हैं, बॉन्ड स्ट्रेंथ मतलब ट्रिपल बॉन्ड, डबल बॉन्ड या फिर सिंगल बॉन्ड। तो जितना ज्यादा आपका बॉन्ड स्ट्रेंथ होगा उतनी ज्यादा आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी होगी, और जितना कम आपका रिड्यूस मास होगा उतनी ज्यादा वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी होगी। रिड्यूस मास क्या होता है, आपको आपके जो दो एटम है जिसके बीच की आप वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हैं, सपोज ये एटम ए, ये atom B, okay, atom second, okay, अगर आप मास ऑफ पहला एटम ले और इसको ऐड कर दे मास ऑफ सेकेंड एटम से, एंड then इन दोनों के मास को अगेन एक दूसरे से क्या कर दे, मल्टीप्लाई करा दे, तो ये जो आपकी मास की वैल्यू निकलती है इसी को बोला जाता है रिड्यूस मास। तो ये ऐसे अफेक्ट करते हैं वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को। ये किसने बताया था, हुक्स लॉ ने। ओके, बट इसके बाद भी कुछ ऐसी चीजें ऑब्जर्व की गई कि हुक्स लॉ भी आपने अप्लाई करा दिया और एक्सपेरिमेंटली वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आपने निकाली है। ओके, मतलब इन्होंने ऐसा बोला कि सपोज आपने एक्सपेरिमेंटली किसी भी मॉलिक्यूल की वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकाली है, लेकिन जब आप उस, उसी मॉलिक्यूल की कैलकुलेटेड वैल्यू निकालते हैं वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की, ठीक है, तो वो वरी हो जाती है किसके कंपेयर में, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू के कंपेयर में। ओके, तो इसके पीछे कुछ ना कुछ रीजन तो होगा कि आपका एक्सपेरिमेंटली, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू अलग आ रही है और जो आप कैलकुलेट करके वैल्यूज निकाल रहे हैं वो अलग आ रही है। तो वही फैक्टर्स हमने पढ़ने हैं जो कि ये डिफरेंस क्रिएट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैंने वही सारे लिखे फैक्टर्स, मैं आपको नीचे पढ़ाऊँगी, अभी जस्ट सुन लीजिए। ये क्या बोल रहा है, we know that the probable frequency और अ वेव नंबर, हम जनरली वेव नंबर के टर्म में लेते हैं, of a absorption can be calculated by application of a Hooke's law. यानी कि हुक्स लॉ जो मैंने आपको यहाँ बताया इसके एप्लीकेशन से ही आप क्या करते हैं, प्रोबेबल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू यानी कि वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आप कैलकुलेट करते हैं। ओके, क्या बोल रहा है अगला, ये बोल रहा है देखो आपको दो टाइप की वैल्यूज पढ़ने को मिलेंगी, एक होती है एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज, एक होती है कैलकुलेटेड वैल्यूज। ओके, तो एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज आप किसे कहते हैं, वो वैल्यूज जो एक्सपेरिमेंटली एक्सपेरिमेंट के थ्रू ऑलरेडी कैलकुलेटेड होती हैं ओके और वो आपको आपके बुक्स पे मिलती है ओके और एक होती है कैलकुलेटेड वैल्यू कैलकुलेटेड वैल्यूज क्या हो गई? वो वैल्यू जो आप कैलकुलेट करते हैं, जैसे आपने हुक्स लॉ का यूज़ किया हुक्स फॉर्मूले का यूज़ किया, इस फॉर्मूले का यूज़ करके आपने किसी भी कंपाउंड के लिए वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यूज निकाली ओके वो होगी कैलकुलेटेड वैल्यूज तो ये बोल रहा है कि कभी कभार आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि किसी भी, किसी कंपाउंड के लिए, किसी मॉलिक्यूल के लिए, किसी एटम्स के लिए या फिर किसी बॉन्ड के लिए अगर आप वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हैं तो उस केस में जो आपका एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है वो आपकी कैलकुलेटेड वैल्यू से मैच ना करे। जो आपने निकाली है वो आपको लगेगा कि गलत है, बट गलत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपको यहाँ पर कोई चेंज क्रिएट करता है, यानी कि फैक्टर्स क्या हो सकते हैं वही आज के लेक्चर पे हमने डिस्कस करना है। तो जनरली मैं आपको बता दूँ, सिंपली जो फैक्टर होंगे वो किसकी वजह से होंगे, वो आपके नेबरिंग ग्रुप के वजह से होंगे। जैसे अगर आपको मैं बोलूं सी डबल बॉन्ड ओ के लिए आपने क्या निकालनी है वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी, तो अगर आपके यहाँ पर को कोई एक्स वाई जेड कोई भी ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो देखो मैं सपोज बोलूं वाई है, ओके, और ये है C double bond O, okay, तो अगर आप इन दोनों के लिए वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालेंगे तो मे बी आपको इसके लिए अलग निकले और इसके लिए अलग। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप सी डबल बॉन्ड ओ की तो निकाल रहे हैं, लेकिन आपको पता है इस सी डबल बॉन्ड के ओ के नेबर में जो ये वाई और इसके में एक्स प्रेजेंट है, ये भी तो आपकी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट करेगा। तो यही फैक्टर्स को आज हमने डिस्कस करना है कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो आपकी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट कर सकते हैं, ओके। तो एक तो हो गया ये आपका नेबरिंग ग्रुप में भी इस नेबरिंग ग्रुप का बिहेवियर क्या है, किस टाइप का ये फिनोमिना शो कर रहा है, रेजोनेंस तो नहीं कर रहा, ये सारी बिहेवियर। दूसरा क्या होता है, स्टेट। स्टेट भी आपको अफेक्ट करती है, ओके। स्टेट कैसे, तो ये बोल रहा है जनरली आपने देखा होगा, जनरली आपने देखा नहीं होगा, बट आपको मैं बता दूँ कि जनरली ऐसा होता है कि वेपर स्टेट में अगर आप कोई सब्सटेंस लेंगे और उसकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू अगर आप निकालना चाहेंगे तो वो आपकी हाई वैल्यूज निकालेगी compare to a liquid state और द सॉलिड स्टेट. यानी कि एक ही कंपाउंड ले रहे हैं, अगर आप उसे वेपर स्टेट में ले रहे हैं, अगर आप वहाँ वेपर में लेके वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी निकालेंगे तो उसकी वैल्यू आपको हमेशा ज्यादा मिलेगी, और उसी सब्सटेंस को अगर आप लिक्विड स्टेट या फिर सॉलिड स्टेट में लेंगे और वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकालेंगे तो उसकी वैल्यू हमेशा ही कम आएगी। तो देखिए स्टेट को वरी करने की वजह से आपकी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी भी वरी होती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी वैल्यूज गलत है, इसका मतलब ये है कि कुछ फैक्टर्स हैं जो आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट कर सकते हैं, ओके। तो वही फैक्टर्स आज हम लोग पढ़ेंगे सारी की सारी चीजें। तो अब पहला फैक्टर हम देखते हैं, तो पहला फैक्टर तो आपके लिए सबसे सिंपल है, जैसे आप बार बार पढ़ चुके हैं इफेक्ट ऑफ बॉन्ड ऑर्डर। तो अभी आपने हुक्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या देखा, हुक्स लॉ बोलता है कि आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी के के कांस्टेंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, और आपको पता है के मतलब क्या होता है, फोर्स कांस्टेंट, या फिर आप बोल सकते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ। और आपको पता है बॉन्ड स्ट्रेंथ मतलब क्या हुआ, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड उनकी स्ट्रेंथ ही तो देख रहा है। और बॉन्ड ऑर्डर मतलब क्या होता है कि आपका मॉलिक्यूल सिंगली बॉन्डेड है, डबली बॉन्डेड है या फिर ट्रिपली बॉन्डेड है। तो आपको पता है कि आपका मॉलिक्यूल जितना ज्यादा बॉन्डेड होगा, यानी कि अगर ट्रिपली बॉन्डेड होगा तो इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगी, उतनी ज्यादा होगी, और अगर सिंगली बॉन्डेड होगा तो इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होगी, उतनी ही कम होगी। तो जितनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ तो उतनी ज्यादा वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी। ये कहाँ से पता चला हमें, हुक्स लॉ के अकॉर्डिंग। तो ऑब्वियस सी बात है कि ट्रिपल बॉन्डेड मॉलिक्यूल की वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी हमेशा ज्यादा होगी compare to double, एंड डबल की ज्यादा होगी कंपेयर टू सिंगल। ओके, तो ये चीज तो मैं आपको पूरी SPECTROSCOPY में दस बार बता ही चुकी होंगी। ओके, तो देखो एग्जाम्पल ये थ्योरीज आप पढ़ सकते हैं, थ्योरी मटेरियल आप पढ़ लीजिएगा, मैं आपको डायरेक्टली चीजें एक्सप्लेन करती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देखिए अगर आपको सीसी स्ट्रेचिंग Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकालनी है तो ये तीनों के केसेस पे सीसी Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू वरी करेगी। क्यों? क्योंकि इनके बीच में जो आपका बॉन्ड ऑर्डर है वो वरी कर रहा है। ओके, तो आप देखिए सीसी में आपका सिंगल बॉन्ड है, यानी कि बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो आपकी कम है। ओके, तो इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी, कम होगी, तो जो कितनी है 1100 पर सेंटीमीटर। ओके, लेकिन डबल बॉन्ड के केस में देखो थोड़ी सी बॉन्ड स्ट्रेंथ आपकी बढ़ने लगी, इस केस में क्या होगी, आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी भी थोड़ी सी बढ़ने लगेगी। तो यहाँ पर 1100 थी तो अब ये होगी 1650, यानी कि Vibration फ्रीक्वेंसी बढ़ी अप्रॉक्स 500 की तो बढ़ी। इसका मतलब यहाँ पर को क्या है कि क्यों बढ़ी आपको पता चल गया, क्योंकि आपका बॉन्ड ऑर्डर बढ़ा। ओके, अगला केस लास्ट है, ये देखो यहाँ पे आपकी कार्बन कार्बन Vibration फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा बढ़ गई, 2100 होगी। क्यों? इसका रीजन ये है कि आपकी वाइब्रेशन, आपका जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो आपका मैक्सिमम हो गया। ट्रिपल बॉन्ड तो सबसे बड़ा बॉन्ड होता है, सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ वाला बॉन्ड होता है, यानी कि इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ मैक्सिमम है तो इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी भी बहुत ज्यादा हो गई। ओके, बट यहाँ पर मैंने एक और चीज ऐड की है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी है और यहाँ पर है सी ट्रिपल बॉन्ड एन। अब आप देखो दोनों ट्रिपली बॉन्डेड है, यानी कि दोनों की बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है, बराबर है। लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी और सी ट्रिपल बॉन्ड एन में देखेंगे, इन दोनों के केस में Vibration frequency C triple bond N की ज्यादा है। तो इसका रीजन क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, because of ये एन की वजह से यहाँ पर को जो भी चेंज आया Vibration फ्रीक्वेंसी में इस एन की वजह से आया। ओके, क्योंकि देखो दोनों का बॉन्ड स्ट्रेंथ ट्रिपल है तो फिर भी आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी में चेंज क्यों आया, तो चेंज आया इस एन की वजह से। ओके, तो देखो पहला फैक्टर तो आपका बहुत ज्यादा सिंपल था, इफेक्ट ऑफ बॉन्ड ऑर्डर, लेकिन आगे के फैक्टर्स आपको माइंड पर रखने हैं। ठीक है, तो देखो आपको मैं पहले बताने से पहले मैं आपको सिंपली आपको छोटी छोटी मतलब ये, अ, होता क्या है वो एक्सप्लेन कर देती हूँ, तब आप आगे को जब देखेंगे ना आपको तुरंत चीजें समझ में आने लगेगी। ओके, तो देखो ना सपोज मैं आपको ऐसा बोलूं कि आपके पास एक वैल्यू है, मतलब आपके पास एक ग्रुप है C double bond O, okay, और इसके लिए आप स्ट्रेचिंग Vibration फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हो और आपने फ्रीक्वेंसी वैल्यूज निकाली भी है जो कि आपकी कितनी है 1700 पर सेंटीमीटर के अप्रॉक्स है। ओके, ये आपकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। ओके, बट अगर आप यहाँ पर को देखेंगे कि आपकी ये वैल्यू आपकी वरी हो जा रही है, अगर आप यहाँ पर को इसके नेबर में जो ग्रुप लगा है वो वरी हो रहा है। सपोज मैं पहला केस ऐसा ले रही हूँ कि सपोज मैंने क्या किया, इस सी डबल बॉन्ड ओ के पास एक, देखो आपको पता है जनरली ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आप दो टाइप के ग्रुप्स पढ़ते हैं, एक होता है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, एक होता है आपका इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स। ओके, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स क्या होते हैं, ऐसे ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ करें, मतलब जनरली आप बोलते हैं ऐसे ग्रुप जो माइनस आई इफेक्ट को शो करते हैं। ओके, और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप यानी कि ऐसे ग्रुप जो इस सिस्टम को, इस कार्बन को क्या देंगे, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने लगेंगे, और ऐसा बोला जाता है ऐसे group minus plus I effect को शो करते हैं। ओके, तो देखो पहले केस में मैंने यहाँ पर को क्या किया, पहले केस में मैंने सीओ के साथ एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप को ऐड कर दिया। ओके, तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जैसे आपके हैलोजन्स वगैरह हो गए, तो सपोज मैंने यहाँ पर को कोई हैलोजन एटम को अटैच कर दिया इस सीओ के साथ। ओके, अब यहाँ पर अगर आप इसकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू देखना चाहेंगे तो इसकी वैल्यू आपकी 1700 के अप्रोक्स नहीं रहेगी, इससे थोड़ी बढ़ जाएगी। अब मैं आपको रीजन बताऊँगी कि क्यों बढ़ेगी। सपोज मैंने बोल दिया बढ़ा के इसे 1800, 1850, ओके, 1850 पर सेंटीमीटर के अप्रोक्स ये पहुँच गई। ओके, अब क्यों पहुँची मैं आपको बाद में बताऊँगी। अगला तो देखो छी यार, हाँ आशु, हाँ तो अभी लेक्चर बना रही हूँ यार, ठीक है ठीक है चल, हाँ हाँ नंबर भेजा है वो पापा को दे दूँगी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब देखो एक दूसरा केस भी हो सकता है। दूसरा केस क्या, आपने इस सीओ के साथ कौन सा ग्रुप लगा दिया, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। और जनरली आपको जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप मिलेगा वो आपका आर ग्रुप यानी कि अल्काइल ग्रुप ही मिलेगा। ओके, तो मैंने लिया सी डबल बॉन्ड ओ, इसके साथ जो मैंने ग्रुप लगाया वो मैंने कौन सा लगा दिया, वो मैंने लगा दिया कोई आर ग्रुप। ओके, तो इस केस में अगर आप वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू देखेंगे तो वो आपकी नॉर्मल जो आपकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है इससे जाएगी घट। ओके, तो क्यों घटी उसका रीजन बता देती हूँ, पहले मैं आपको इसको घटा के दिखा देती हूँ। सपोज ये 1600 पर सेंटीमीटर में शिफ्ट होगी। ओके, तो जनरली आपको मोस्ट ऑफ द फैक्टर्स जो आपको मिलेंगे वो इसी वैल्यूज पे मिलेंगे। ओके, और बचे हुए जो फैक्टर्स है वो मैं आपको डिफाइन करूँगी, बट ये फैक्टर्स को आप यहीं पर सुन लीजिए। ओके, तो इसका रीजन क्या है ना, इसका रीजन है ये जो आपने ग्रुप यहाँ ऐड की इनका बिहेवियर। ओके, तो देखो आप खुद ही बताइए, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के केस पे मैंने आपको क्या बोला, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पहले डोनेटिंग समझो, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग खुद समझ जाएँगे। ओके, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप क्या होते हैं, मैंने क्या बोला, ये इलेक्ट्रॉन को देने लगेंगे। ओके, चाहे आपके यहाँ पर कोई सी डबल बॉन्ड ओ है, सपोज मैंने यहाँ लगा दिया आर ग्रुप, अब ये आर ग्रुप का क्या बिहेवियर है, ये इलेक्ट्रॉन को देने की कोशिश करेगा, देना चाहेगा। अब आप बताइए आर पूछेगा तो नहीं ना इस कार्बन से कि तुम्हें आपको इलेक्ट्रॉन चाहिए या फिर नहीं चाहिए, क्या है आप इसका बिहेवियर है इलेक्ट्रॉन डोनेट करने का, तो ये चुपचाप इलेक्ट्रॉन को किसे देने लगेगा, कार्बन को देने लगेगा। ओके, अब आप खुद ही बताइए कि अगर यहाँ पर को कार्बन एटम के ऊपर इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएँगे तो क्या होगा। ऑब्वियसली बात है अगर यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन का कंसंट्रेशन बढ़ गया सपोज, तो ऑक्सीजन के पास भी तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, डोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो इन इलेक्ट्रॉन्स और इनके बीच में क्या होने लगेगा, रिपल्शन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के क्लाउड एक साथ रह नहीं सकते, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप की वजह से कार्बन के ऊपर आ गई एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर यहाँ पर एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन आ गया और ऑक्सीजन के पास भी क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, तो इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में आएगा रिपल्शन, और जैसे ही रिपल्शन आएगा तो इनकी बॉन्ड लेंथ क्या होने लगेगी, बढ़ जाएगी। तो बॉन्ड लेंथ तो बढ़ेगी ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिपल कर रहा है, रिपल करेंगे तो इन दोनों को दूर दूर भेज देंगे, यानी कि एक कार्बन यहाँ रह गया, ऑक्सीजन आपका यहाँ पहुँच गया। क्यों? क्योंकि इनके बीच में जो इलेक्ट्रॉन्स है ये रिपेल करेंगे और उस हद तक रिपेल करेंगे जब तक इनको अपने आप को स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी, तब तक रिपेल ही तो करते रहेंगे ना, जब तक ये क्या होने लगेंगे, स्टेबल नहीं होने लगेंगे, तब तक एक दूसरे को रिपेल करेंगे। ओके, तो अब क्या होगा, अब आप खुद ही देख सकते हैं यहाँ पर अगर इनकी क्या है स्ट्रेंथ, बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है, डिक्रीज होने लगी। तो ऑब्वियस अब आप बोलेंगे डिक्रीज कैसे हुई, तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है ना, आपको छोटी लकड़ी दी जाए और तोड़ने को कहा तो वो आपको थोड़ी डिफिकल्ट होगी। अगर मैं उसी की बड़ी लकड़ी आपको दे दूं, उसे आप तोड़ने को कहूँगी तो वो सिंपली टूट जाएगी, ये तो होता ही है। वही चीज यहाँ पे है, अगर बॉन्ड आपका जितना छोटा होता है उसको तोड़ना आपका उतना ही डिफिकल्ट होता है, और जितना लंबा होता है इसे आप आसानी से तोड़ सकते हो। इसीलिए आपका ट्रिपल बॉन्ड जो है वो सबसे छोटे होता है, डबल बॉन्ड की लेंथ थोड़ी ज्यादा होती है और सिंगल बॉन्ड आपकी बहुत ज्यादा लंबे होते हैं। ओके, लेकिन यहाँ पर को क्या आपका डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा, थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर को क्या ये बॉन्ड स्ट्रेंथ जो है वो आपकी थोड़ी सी क्या होगी, डिक्रीज होने लगेगी। और आपको पता है बॉन्ड स्ट्रेंथ को कौन रिप्रेजेंट करता है, के, और हुक्स लॉ के अकॉर्डिंग जो आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है के। अगर आपका बॉन्ड स्ट्रेंथ यानी कि के की वैल्यू डिक्रीज होने लगी तो खुद ब खुद वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी क्या होने लगेगी, डिक्रीज होने लगेगी। ओके, अब क्या होगा, अगर आप देख सकते हैं ये चीज आप कंसीडर कर लो, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में आपका ये फिनोमिना हुआ। ओके, तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप में अगर ऐसा होगा तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप में इसका अपोजिट तो होने लगेगा ना। तो ये चीज आपको माइंड पर रखनी पड़ेगी थोड़ी कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप यानी कि जैसे आपके हैलोजन्स वगैरह आपको जनरली हैलोजन्स ही मिलेंगे, अगर हैलोजन एटम टाइप के कोई मॉलिक्यूल आपके, जिसकी आप स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हो उसके नेबर में प्रेजेंट है तो आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्रेजुअली इंक्रीज हो जाएगी। ओके, इतनी चीज क्लियर आई। अब देखो यही फंडे आपको बार बार अप्लाई करने पड़ेंगे। जैसे मैं आपको बता रही हूँ, पहला है आपका इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट। ओके, तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट क्या बोलेगा, वही बोलेगा कि अगर आपके पास आपका जो जिस मॉलिक्यूल के लिए आप वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हैं इसके नेबर के जो ग्रुप है उसका इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट के बेसिस पर आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी वरी करेगी। तो इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट मतलब आपका इंडक्टिव इफेक्ट भी हो सकता है, मीसोमेरिक इफेक्ट भी हो सकता है, कोई भी इफेक्ट हो सकता है। ओके, तो मैंने आपको ये पहले ही बता दिया कि कैसे आपका वरी कर रहा है। ओके, तो वही चीज यहाँ पर लिखिए, देखो the change in absorption frequency of a particular group takes place when a substituent in a neighbor of a particular group is change. अगर आपका यहाँ पर को जो नेबर का ग्रुप है वो चेंज होने लगेगा तो आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू, इसकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी बदल जाएगी। सपोज पहले केस में आपने एक्स लगाया, दूसरे केस में इसी के बदले आपने क्या लगा दिया आपके नेबर पे वाई। तो देखो अगर मैं बोलूं एक्स आपका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और वाई आपका इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो ऑब्वियस सी बात है इसकी जो वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू होगी वो कम होगी और इसकी क्या होगी, ज्यादा होगी। तो वही चीज आपको यहाँ पर बताई है। ओके, इसका रीजन क्या है, इसका रीजन ये है कि आपकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो आपकी चेंज हो जाती है, जो आपकी बॉन्ड लेंथ है वो आपकी नॉर्मल वैल्यू से चेंज हो जाती है, जो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। इसीलिए मैंने आपको पहले बताया, क्योंकि यहाँ आप देखेंगे ना पूरा थ्योरी वगैरह देखेंगे तो आपके माइंड में खुद भी कंफ्यूजन आने लगेगा, तो मैंने आपको ये पहले ही समझा दिया। ओके, अब वही फैक्टर्स यहाँ पर को लिखे हुए हैं, जैसे मैं आपको क्या ये थ्योरी आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको एग्जाम्पल के फॉर्म में एक्सप्लेन कर सकती हूँ। तो देखो यहाँ पर लिखा है फॉर्मेल्डिहाइड, दूसरा एग्जाम्पल है एसिटल्डिहाइड और तीसरा है आपका एसीटोन। ओके, तो देखो तीनों आपके सेम चीज है, बट वरी किसके बेसिस पर कर रहे हैं, इनके ग्रुप्स। देखो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, मैं इसको ऐसे लिख देती हूँ, हाँ ये है सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पर है एच और यहाँ पर को भी क्या है एच, ये हो गया आपका फॉर्मेल्डिहाइड। दूसरे केस में क्या हुआ, आपके एक एच के प्लेस पे क्या आ गया, एक मिथाइल ग्रुप, और आपको पता है मिथाइल ग्रुप क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होता है। ओके, अगले केस पे क्या हो गया, आपके दो मिथाइल ग्रुप आ गए एक के बदले, यानी कि ये पहले केस में तो आपने इस हाइड्रोजन के बदले मिथाइल ग्रुप लगाया, दूसरे केस में आपने इस हाइड्रोजन के बदले भी मिथाइल ग्रुप लगा दिया, तो आपका फॉर्मेल्डिहाइड पहले एसिटल्डिहाइड में कन्वर्ट हुआ एंड then acetone में कन्वर्ट हो गया। ओके, तो आप खुद भी बता सकते हैं, अब देख के, क्या देखने की भी जरूरत नहीं, अब आप खुद बता सकते हैं कि Vibration फ्रीक्वेंसी में क्या चेंज आएगा। तो देखो, अगर आपकी फॉर्मेल्डिहाइड की फ्रीक्वेंसी कितनी है, 1750 पर सेंटीमीटर है, तो एक आर ग्रुप लगने की वजह से आपका वो एसीटोन में तो कन्वर्ट, एसिटल्डिहाइड में तो वो कन्वर्ट हो गया, लेकिन Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू थोड़ी सी डिक्रीज हो जाएगी। जैसे यहाँ पर को हुई भी पांच के पांच का डिफरेंस आया, देखो फाइव का डिफरेंस आया, फिफ्टी था फोर्टी फाइव हो गया, तो यहाँ पर को Vibration फ्रीक्वेंसी आपकी डिक्रीज हो गई। ओके, अब आप देखेंगे, अब आपने एसीटोन में देखा तो दो मिथाइल ग्रुप आ गए, यानी कि और ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप आ गए, तो और ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे तो और ज्यादा आपका बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होने लगेगा, डिक्रीज होने लगेगा, यानी कि बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होने लगेगी। जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन का रिपल्शन होगा उतनी ज्यादा आपकी क्या होगी, बॉन्ड लेंथ इंक्रीज होगी, और जितना बड़ा बॉन्ड उतनी आसानी से वो टूट जाएगा। ओके, तो आप क्या करेंगे, एसीटोन की Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आप देख सकते हैं कितनी मिली, सेवनटीन फिफ्टीन, फिफ्टीन, ओके, फिफ्टीन पर सेंटीमीटर, यानी कि one thousand seven hundred fifteen पर सेंटीमीटर। तो ये जो आपका डिक्रीज हो रहा है, आपका जो डिक्रीमेंट आया Vibration फ्रीक्वेंसी में, वो किसकी वजह से आया, ये आर ग्रुप की वजह से जो आपका यहाँ पर प्रेजेंट है। क्यों? क्योंकि ये आपका प्लस आई इफेक्ट शो कराता है। सिंपल सी बात है, इतनी चीज क्लियर है। अब आगे देखो, अब आपको यहाँ पर लिखा है कि अगर आप दो फंक्शनल ग्रुप देखेंगे, एल्डिहाइड और कीटोन, इन दोनों के केस में आपको क्या मिलेगा, एल्डिहाइड आपके higher vibration, higher wave number show करा रहा है, हायर Vibration फ्रीक्वेंसी है कंपेयर टू कीटोन, यानी कि जब आप इसका स्पेक्ट्रा ड्रॉ करेंगे तो हायर वेव नंबर की वैल्यू पे आपको क्या मिलेगा, एल्डिहाइड, और कम पे क्या मिलेगा आपका कीटोन। ओके, तो इसका रीजन क्या है, इसका रीजन भी वही है, एल्डिहाइड का क्या होता है, C double bond O, O के साथ होता है एच, लेकिन कीटोन के केस पे क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ। देखो यहाँ दोनों के केस में Vibration फ्रीक्वेंसी किसकी निकाल रहे हैं, सी डबल बॉन्ड ओ इसकी, और इसमें भी किसकी निकाल रहे हैं, इसकी। लेकिन कीटोन के केस पे कार्बन के साथ कौन से ग्रुप लगे होते हैं, आर ग्रुप लगे होते हैं। इसका मतलब दो आर ग्रुप होने की वजह से ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर डोनेट करेंगे इस कार्बन सेंटर में। तो जैसे यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनेट होगा, ऑक्सीजन के फ्री रेडिकल्स क्या है, सॉरी फ्री रेडिकल्स निकल रहा मुझसे, ऑक्सीजन के जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है वो रिपेल करेंगे कार्बन के ऊपर जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्रिएट हुई है। तो जैसे यहाँ पर कोई इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्शन होगा तो आपका कार्बन कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड की जो डिस्टेंस है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो जैसे ही डिस्टेंस इंक्रीज होगी तो बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो जाएगी, बॉन्ड लेंथ इंक्रीज हो जाएगी तो उसको ब्रेक करना, उनकी स्ट्रेंथ क्या होने लगेगी, डिक्रीज होने लगेगी, यानी कि ब्रेक करना इजी होगा, मतलब कि आपकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होने लगेगी। और जैसे जैसे बॉन्ड स्ट्रेंथ डिक्रीज होगी आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी भी डिक्रीज होगी। कितना सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। ओके, अब देखो यहाँ पर आपका दूसरा एग्जांपल दिया है जिसमें आपको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नहीं लगाने, आपको सॉरी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप नहीं लगाने, कौन से लगाने? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप ओके तो देखो, सबसे पहले केस में लिया हुआ है एसीटोन एसीटोन का आपने ऊपर भी देखा था, क्या वैल्यू आई थी? ये आई थी 1715 ओके तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एसीटोन के केस पे कितनी है? 1715 पर सेंटीमीटर लेकिन अगर एसीटोन के बाद अगर आप यहाँ पर कोई इसे क्लोरो एसीटोन में कन्वर्ट कर दें क्लोरो एसीटोन मतलब आपने क्लोरो ग्रुप को ऐड कर दिया। क्लोरो ग्रुप तो आपका हेलोजन होता है और आपको पता है हेलोजन क्या होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होता है। हेलोजन क्या होता है? इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर क्या होता है? इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करने का। तो जैसे ही आपका क्या होगा, आपका हेलोजन एटम प्रेजेंट होगा, वो अपना इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर शो करेगा, यानी कि माइनस आई इफ़ेक्ट शो कराएगा और इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को रिड्यूस कराएगा। तो जैसे जैसे आपका क्या होगा, देखो पहला है आपका क्लोरोएसिटिन, दूसरा है डाइक्लोरो और तीसरे में है ट्राइक्लोरो, यानी कि आपका एसीटोन ही है। एसीटोन में आपके पास नंबर ऑफ़ हाइड्रोजन कितने? सिक्स है। तो पहले केस में आपने एक हाइड्रोजन को किससे रिप्लेस किया? क्लोरीन से, यानी कि पाँच हाइड्रोजन, एक क्लोरीन। दूसरे केस में डाइक्लोरो, यानी कि चार हाइड्रोजन, दो क्लोरीन। तीसरे केस में टेट्रा टेट्राक्लोरो, यानी कि आपके कितने हैं? चार तो आपके क्लोरो, सॉरी ट्राई होना चाहिए, ओके गलती हुई है ये, ट्राई होना चाहिए, तो तीन तो आपका सीएल है और आपके तीन कितने हैं? हाइड्रोजन है। तो इस केस में क्या होगा, जैसे जैसे आपका माइनस आई इफ़ेक्ट इंक्रीज होगा वैसे वैसे आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी भी क्या होने लगेगी, इंक्रीज होने लगेगी। तो आप देख सकते हैं वैल्यू खुद ब खुद इंक्रीज होने लगी, 15 से 25, 25 से 40, 40 टू 50 और 50 टू 80, जिसकी इसका रीजन क्या है? Because of minus I effect और इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर ऑफ़ एटम। इतनी चीज़ क्लियर है। अब आगे बढ़िए, ओके अब आगे देखिए एक और चीज़ यहाँ पर को लिखी हुई है, एक और चीज़ मैं आपको पहले यही बता देती हूँ, ठीक है। तो देखो एक फैक्टर तो आप यहाँ समझ गए ना, दूसरा फैक्टर अगर मैं आपको बताऊँ वो है आपका रेजोनेंस, ओके। तो रेजोनेंस की वजह से भी क्या हो सकता है, आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू इंक्रीज हो सकती है। क्यों? क्योंकि सपोज़ आपने कोई ऐसा बॉन्ड लिया है जो इनिशियली तो सिंगल बॉन्डेड है, बट ये किसी डबल बॉन्डेड कंपाउंड के साथ क्या है, रेजोनेंस में है, ओके। तो आपको पता है रेजोनेंस की वजह से क्या होता है, जैसा बेंजीन रिंग है, ओके, तो बेंजीन रिंग में आपके डबल बॉन्डेड है और ये डबल बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन, क्योंकि ये क्या होता है डबल बॉन्ड मतलब पाई बॉन्ड, और आपको पता है पाई बॉन्ड हमेशा डीलोकलाइज बिहेवियर शो करते हैं, यानी कि ये एक जगह फिक्स नहीं रहते, पूरे सिस्टम में क्या रहेंगे, नाचते रहेंगे, ओके। तो तभी क्या होगा, यहाँ पर से ये जो पाई इलेक्ट्रॉन है ये ज़रूरी तो नहीं है यहाँ पर प्रेजेंट हो, मे बी वो रेजोनेंस के थ्रू यहाँ पे भी आ सकता है। तो अगर वो यहाँ पर आ गया, इसका मतलब क्या हुआ, आपकी ये जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है ना वो सिंगली है ना वो डबली है, इसका मतलब वो पार्शियली है, पार्शियल मतलब कि वो पार्शियल सिंगल और पार्शियल डबल है, ओके। इसका मतलब क्या हुआ, ना वो सिंगल है ना वो डबल है, वो डबल और सिंगल के बीच में है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो कंपाउंड जिसके साथ एक इनिशियली सपोज़ मैं बोलूं कार्बन कार्बन है, ये आपका सिंगल बॉन्ड है, ओके। तो सपोज़ आपने एक केस में तो इसे एक ऐसे ग्रुप के साथ ऐड कर दिया जो कंजुगेशन नहीं करा रहा, मतलब कि इसके पास भी क्या है, बगल में सिंगल बॉन्डेड है। दूसरे केस में आपने इसे ऐसे के साथ अटैच करा दिया, वेट कीजिए, ये जिस जो जिसके पास क्या है रेजोनेंस बनाने का फिनोमिना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट और ये एग्ज़ाम खाली ले रही होगी तो मे बी कोई दूसरा ग्रुप भी हो सकता है। अगर इसने यहाँ पर रेजोनेंस किया, इसका मतलब यहाँ पर जो ये बॉन्ड है वो तो हमेशा ही सिंगल रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो बॉन्ड है वो कभी सिंगल है कभी डबल है। और आपको पता है सिंगल और डबल मतलब इसके बीच में लाई कर रहा, इसका मतलब इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ खुद ब खुद ज्यादा हो जाएगी ना। तो अगर बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी तो वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी भी खुद ब खुद ज्यादा हो जाएगी, तो रेजोनेंस भी अफेक्ट करता है जो आप यहाँ पर को देखेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, पहले तो आप सिंपली ये समझो कि यहाँ पर को अगर क्या है आप सीओ के बीच में वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, देखो एच मैंने ऐसे नहीं लिखनी चाहिए, देखो मैं लिखने का बहुत मिस्टेक हो जाता है। कार्बन है, कार्बन के साथ एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, अगर आप ये सीओ के लिए आपकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, ओके, तो यहाँ पर आपको वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी, ये कौन सा अल्कोहल है आपका, ठीक है, तो अल्कोहलिक कंपाउंड के लिए वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकाल रहे हैं CO stretching vibration frequency, okay. तो अल्कोहल के केस में आपको ये अप्रॉक्स टेन हंड्रेड फिफ्टी के अप्रॉक्स मिल रही है, पर सेंटीमीटर के अप्रॉक्स मिल रही है, यानी कि वन थाउजेंड फाइव फिफ्टी के अप्रॉक्स आपको मिल रही है, ओके। लेकिन अगर आप इसे किसके केस में देखेंगे, ये है आपका ईथर, ओके, एस्टर। तो अगर आप इसे ईथर के केस में देखेंगे तो क्या होगा, देखो अगर आप ईथर के केस में देखेंगे तो आपको वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी सेम मिलेगी, ज्यादा चेंज नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ भी आपका मिथाइल ग्रुप है, ओके। तो ये सीओ ग्रुप, अगर आप ये सीएच देख रहे हैं ना, ये सी और ओ के बीच में, देखिए मैं इंक चेंज करती हूँ, आप ये सीओ के बीच में वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी देख रहे हैं, इसकी वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी, तो इसके पास भी मिथाइल ग्रुप ऐड है और यहाँ भी आपकी मिथाइल ग्रुप है, तो आपके अप्रॉक्स इन दोनों की वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी आएगी सेम, ओके। लेकिन अगर आप यहाँ पर को क्या ले लें, एसिड टाइप का कंपाउंड ले लें, तो एसिड के केस में क्या होगा, आपने अभी भी क्या है सीओ के बीच में ही वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकालनी है, इस सीओ के बीच में ही आपने वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी निकालनी है, ओके। तो देखो यहाँ पर आपके सीओ के एडजेसेंट में नेबर में एक ऐसा ग्रुप जुड़ा है जो आपको रेजोनेंस करवा सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो कोई आपका रेजोनेंस तो नहीं हो सकता, लेकिन यहाँ पर रेजोनेंस हो सकता है। कैसे? देखो यहाँ पर को आप क्या कर सकते हैं, ये जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन आपका क्या है, ऑक्सीजन के बाद खुद ब खुद लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो लोन पेयर को आप बॉन्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आपको मैं बता चुकी हूँ, लोन पेयर बॉन्ड में कन्वर्ट होगा और कभी भी नेगेटिव चार्ज में कन्वर्ट हो सकता है, ओके। तो आपने क्या किया, ऑक्सीजन के लोन पेयर को बॉन्डिंग में इन्वॉल्व कर दिया, तो यहाँ बॉन्डिंग होगी तो वैलेंसी कार्बन की बढ़ जाएगी पांच। तो ये क्या कहेगा कि ऑक्सीजन चलो तुम अपने इस बॉन्ड को क्या करो, नेगेटिव चार्ज में कन्वर्ट कर दो, क्योंकि ऑक्सीजन तो नेगेटिव एलिमेंट है, इसके ऊपर नेगेटिव भी स्टेबल हो सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं, इसका दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बना सकते हैं। अब देखो ऑक्सीजन के ऊपर तो पॉजिटिव चार्ज आना ही है ना, क्योंकि ऑक्सीजन ने क्या कर दिया, अपने लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को बॉन्ड में कन्वर्ट कर दिया, तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हो गया, इसका मतलब इसके ऊपर लगेगा पॉजिटिव चार्ज। तो ये आपकी स्पीसीज बनी, ओके। तो अगर आपको इस सीओ के लिए आपने स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी निकालनी है, तो अब देखो पहले ये एक सिंगल बॉन्डेड था, अब ये हो गया डबल बॉन्ड, ओके। तो आपको क्या है, ये दो केस तो ये स्ट्रक्चर कैसे भी फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है ना, चेंज भी तो कर ही सकता है अपने आप को। तो क्या होगा देखो, अब आपको इसका जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है ना वो सिंगल मिलेगा ना डबल मिलेगा, वो इसके बीच में मिलेगा। इसका मतलब इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी आपको इन दोनों से ज्यादा मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर को बॉन्ड स्ट्रेंथ तो बढ़ रहा है, इन दोनों की क्या है सिंगल है, लेकिन इसकी क्या है सिंगल और डबल के बीच की है, यानी कि थोड़ी ज्यादा है। तो अगर आप इसकी वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी देखेंगे तो आपको ये 12 में मिल रही है, यानी कि ये 10 में है, ये है 12 में। तो ये इंक्रीज क्यों हुआ, इंक्रीमेंट क्यों हुआ, इसका रीजन है because of resonance. तो रेजोनेंस भी आपका पूरा का पूरा अफेक्ट करता है, जो मैंने आपको बता दिया। ओके, इतनी चीज क्लियर है। तो वही चीज यहाँ पर लिखी हुई है थ्योरी के फॉर्म में, आप नोट्स ले सकते हैं, वो जस्ट मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। ओके, तो एक एक लाइन पढ़ने लगूँगी तो दो घंटे से तो पार चले ही जाएगा चीजें। ओके, आपका थर्ड हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ओके, तो देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या करती है आपको, हाइड्रोजन बॉन्डिंग में जनरली नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का केस ही पढ़ना है, बट मैं आपको सब एक्सप्लेन कर दूँगी। ओके, तो ये क्या बोल रहे हैं, देखो हाइड्रोजन बॉन्डिंग अगर आप देख रहे हैं किसी मॉलिक्यूल में, तो जो मॉलिक्यूल की, किसी भी मॉलिक्यूल की जितनी ज्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी उस मॉलिक्यूल में उतनी ही कम Vibration फ्रीक्वेंसी वैल्यू होगी। यानी कि जो आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी वैल्यू होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग के। ओके, तो देखो जनरली आपको दो टाइप का हाइड्रोजन बॉन्डिंग मिलती है, एक होती है इंटरमॉलिक्यूलर, एक होती है इंट्रामोलिकुलर। ओके, तो इंटरमॉलिक्यूलर मतलब दो अलग-अलग आपके पास मॉलिक्यूल है और दो अलग-अलग मॉलिक्यूल के बीच में आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो उसे आप बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर। ओके, इंट्रामोलिकुलर मतलब एक ही मॉलिक्यूल है, उसमें अलग-अलग एटम है, वो अलग-अलग एटम आपकी क्या कर रहा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा है, तो ये हो जाती है आपकी इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। ओके, तो आपने यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग के अंदर नहीं जाना, आपने जस्ट ये एक्सप्लेन करना है कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग कैसे आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट करता है। ओके, तो आपको ये चीज पता चल गई ना, जितनी ज्यादा आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग उतनी ही कम आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी। इसे कैसे प्रूव करेंगे, ऐसे आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं, ऑक्सीजन हाइड्रोजन मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन है यहाँ पर, और एक ही आपके पास नाइट्रोजन और हाइड्रोजन। ओके, अगर आप इन दोनों के केस में देखेंगे, ये दोनों किसके एग्जाम्पल है, एक है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कहाँ गया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये NH वाला किसके लिए बोला गया है, NH है आपका अमीन का कॉम्प्लेक्स। तो अगर, अगर आप अमीन का कॉम्प्लेक्स ले रहे हैं और उसमें अगर आप NH की Vibration फ्रीक्वेंसी निकालेंगे तो आपको इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी अलग मिलेगी, और अगर आप अल्कोहल लेंगे तो अल्कोहल में भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, तो अल्कोहल के केस में Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू अलग आएगी, और यहाँ दोनों की जगह पे आपको कौन सा कॉन्सेप्ट मिलेगा, यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट मिलेगा। ओके, तो ये बोल रहा है कि जनरली अमीन के केस में अगर आप Vibration फ्रीक्वेंसी निकालेंगे तो ये इसकी ज्यादा आएगी कंपेयर टू OH के कंपेयर में। ओके, तो इसका रीजन क्या है, इसका रीजन ये है कि आप देखेंगे, आपको ये भी पता होगा जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है उतना ही ज्यादा आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। यानी कि आपको अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को ऐसे कोरिलेट करना है तो आप देख सकते हैं ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है, यहाँ तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन है तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, नाइट्रोजन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है ओके तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इफ़ेक्ट उतना ज़्यादा आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग और जितनी ज़्यादा आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग उतनी ही कम आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी तो आप देखिए, यहाँ पर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला जो कॉन्सेप्ट आ रहा है, वो किसके रिस्पेक्ट में आ रहा है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग के रिस्पेक्ट में आ रहा है। यानी कि अगर आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग का कॉन्सेप्ट लेंगे तो आपका इलेक्ट्रो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला एटम जो है, वो आपकी कम Vibration फ्रीक्वेंसी दिखाएगा। लेकिन अगर आप माइनस आई इफ़ेक्ट वाला शो करेंगे, इफ़ेक्ट वाला कॉन्सेप्ट लगाएँगे तो उस केस में अगर आपका इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, वो माइनस आई इफ़ेक्ट शो कर रहा है, इसका मतलब उसकी Vibration फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। तो आप कुछ फैक्टर्स को ऐसे ध्यान में रखिएगा। जनरली अगर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के रिस्पेक्ट में पूछा जाता है तो ये अमीन और अल्कोहल के रिस्पेक्ट में ही पूछा जाता है। और आपको मैंने बता दिया कि अल्कोहल और अमीन के केस में अल्कोहल में जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है वो आपकी ज़्यादा होती है कंपेयर टू अमीन। तो ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से क्या है, इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी कम होती है और अमीन की ज़्यादा होती है। जो यहाँ पर को देखिए एनएच के केस में जो Vibration फ्रीक्वेंसी वो 35 होती है 3500 पर सेंटीमीटर और आपकी जो अल्कोहल की होती है वो होती है 3300 पर सेंटीमीटर ओके अब अगला फैक्टर क्या अब आपका फोर्थ फैक्टर आ गया जो है आपका बॉन्ड एंगल ओके अब आप देखिए बॉन्ड एंगल कैसे आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी को अफेक्ट करेगा तो हम एक एग्जांपल लेके आपको क्लियर कराते हैं, ठीक है? तो एग्जांपल है आपका साइक्लोब्यूटेनॉन ओके तो साइक्लोब्यूटेनॉन मतलब साइक्लिक कंपाउंड है ब्यूट मतलब चार कार्बन होने चाहिए ऑन मतलब हो गया आपके पास कीटो ग्रुप प्रेजेंट है ओके अब देखो यहाँ पर आपको क्या निकालनी है Vibration फ्रीक्वेंसी किसकी निकालनी है? सी डबल बॉन्ड ओ यानी कि इसकी आपको निकालनी है Vibration फ्रीक्वेंसी ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है ओके तो आपने क्या है इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी को कैलकुलेट करना है ओके तो ये बोल रहा है कि जैसे जैसे क्या होगा, देखो मैं आपको सिंपली बताऊँ तो ऐसा बोला जाता है कि अगर आप यहाँ पर कोई बॉन्ड एंगल, क्योंकि हम बॉन्ड एंगल के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं तो बॉन्ड एंगल क्या निकालेंगे, यही तो हुआ बॉन्ड एंगल, ये वाले तो हुआ बॉन्ड एंगल, तो ये कौन कौन के किस किस के बेसिस पे डिफाइन कर रहा है, इसके बेसिस पे, इसके बेसिस पे, इसके बेसिस पे, यानी कि carbon C double bond O वाला कार्बन और ये इसके नेक्स्ट वाला कार्बन, यानी कि सी वन, ये हो गया सी टू और ये हो गया सी थ्री, यानी कि सी वन, सी टू और सी थ्री ओके अगर आप यहाँ पर का बॉन्ड एंगल देखेंगे तो ये आपको किसके जितना मिलेगा, ये आपको मिलेगा लेस देन 120 डिग्री के कम मिलेगा, 120 डिग्री से भी कम मिलेगा ओके क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई स्ट्रेन आ रहा है और अगर आप इसका बॉन्ड एंगल निकालेंगे तो ये 120 डिग्री से भी निकलेगा कम ओके अब आप देखिए, आपको ये भी पता है कि अगर आपका बॉन्ड एंगल जितना ज्यादा कम होता है उसका जो एस कैरेक्टर होता है उसमें वो उतना ज्यादा होता है ओके यानी कि यहाँ पर को अगर बॉन्ड एंगल कम है तो ऑब्वियस सी बात है एस कैरेक्टर उतना ही ज्यादा होगा ओके और आपको पता है अगर एस कैरेक्टर ज्यादा होता है तो उस स्ट्रेंथ भी उतनी ही ज्यादा होती है। कैसे देखो, आप यहाँ पे समझ नहीं पा रहे तो आप ऐसे समझो, जैसे आप सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड की बात करते हैं तो सिंगल बॉन्ड में एस कैरेक्टर कितना होता है, आई थिंक फिफ्टी परसेंट तो पूरा का पूरा होता है, और डबल में कितना होता है थर्टी थ्री, और आपका ट्रिपल में कितना होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है ओके तो देखो एस कैरेक्टर आपका क्या है ग्रेजुअली डिक्रीज हो रहा है और आपकी बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है। तो जैसे ही आपका एस कैरेक्टर इंक्रीज होता है, आपकी स्ट्रेंथ भी क्या है इंक्रीज होने लगती है ओके तो इसका मतलब क्या हुआ, जैसे जैसे यहाँ पर आप देखो, अगर मैंने क्या बोला, इसका क्या है बॉन्ड एंगल क्या है आपका? बॉन्ड एंगल कम है और आपको पता है अगर बॉन्ड एंगल अगर आपका कम हो जाता है तो आपका एस कैरेक्टर भी क्या हो जाता है, ज़्यादा होने लगता है। और अगर एस कैरेक्टर ज़्यादा होने लगेगा तो आपकी स्ट्रेंथ भी क्या होने लगेगी, ज़्यादा होने लगेगी। तो इस केस में यहाँ पर सीओ जो आपका बॉन्ड सीओ के लिए जो आपकी Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकलेगी, वो आपकी नॉर्मल Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू सीओ की जो नॉर्मल एक्सपेरिमेंटली जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है, उससे ज़्यादा मिलेगी। इसका रीजन क्या है, क्योंकि यहाँ पर बॉन्ड एंगल कम है। बॉन्ड एंगल कम है तो एस कैरेक्टर बढ़ गया, और अगर एस कैरेक्टर बढ़ गया तो आपकी बॉन्ड की स्ट्रेंथ भी बढ़ गई ओके लेकिन अगर यहाँ पर कोई बॉन्ड एंगल ज़्यादा हो जाता सपोज़ आपने कोई ऐसी रिंग ले ली होती जिसमें यहाँ पर कोई बॉन्ड एंगल आपका ज़्यादा होता, यानी कि 120 से ज़्यादा हो जाता ओके इन केस ओके तो उस केस में यही कॉन्सेप्ट आपका उल्टा लग जाता, यानी कि यहाँ पर को अगर बॉन्ड एंगल ज़्यादा होता तो S character S percent character क्या होता, कम होता, और अगर एस परसेंट कैरेक्टर कहीं भी कम होता है तो वहाँ पर को स्ट्रेंथ भी क्या है, उतनी ही कम होने लगती है ओके और अगर स्ट्रेंथ कम होगी तो ऑब्वियसली बात है हुक्स लॉ के अकॉर्डिंग जितनी ज़्यादा स्ट्रेंथ उतनी ज़्यादा Vibration फ्रीक्वेंसी और जितनी कम स्ट्रेंथ उतनी ही कम Vibration फ्रीक्वेंसी। सिंपल सी बात है, क्लियर हुआ? तो ये सारी चीज़ें यहीं पर को लिखी हुई है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, वैल्यूज़ भी यहाँ पर को दी हुई है ओके इतनी चीज़ क्लियर है। अब मैं आगे बढ़ती हूँ आपके नेक्स्ट फैक्टर पे। तो नेक्स्ट फैक्टर है आपका हेलोजन कंपाउंड ओके तो हेलोजन कंपाउंड का तो वही आ गया कॉन्सेप्ट जो है आपका, जो मैंने आपको पहले बताया। हेलोजन क्या होता है? हेलोजन मतलब कोई भी electronegative element, fluorine, chlorine, bromine कुछ भी हो सकता है ओके और ये सारे के सारे क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर शो करता है। तो अगर किसी भी एलिमेंट में जिसकी आप, सॉरी, किसी भी बॉन्ड में जिसकी आप Vibration फ्रीक्वेंसी लगाने वाला है, निकालने वाला है, तो अगर आपके पास कोई हेलोजन एटम प्रेजेंट है तो ऑब्वियसली बात है वहाँ पर को क्या होगा, माइनस आई इफ़ेक्ट आएगा ओके तो माइनस आई इफ़ेक्ट आने की वजह से क्या होगा, मैंने आपको पहले भी बोला माइनस आई इफ़ेक्ट आएगा तो आपकी क्या है वहाँ पर को Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू खुद ब खुद इंक्रीज होने लगेगी, ठीक है। तो वही कॉन्सेप्ट आपका यहाँ पर को दिया हुआ है, ठीक है, इतनी चीज क्लियर है। तो आप ये पढ़ सकते हैं, थ्योरी मटेरियल मैंने लिखा हुआ, आप ये पढ़ सकते हैं, वही माइनस आई का इफेक्ट बताया हुआ है यहाँ पर को, ठीक है। अब लास्ट फैक्टर है आपका, देखो मैं पूरा थ्योरी नहीं पढ़ रही हूँ, देखो मेरे लेक्चर्स ना बहुत ज्यादा लंबे होते हैं, वैसे भी बहुत लेंथी होते हैं, तो एक एक लाइन पढ़ना थोड़ा मुश्किल होता है, और वैसे भी मैं आपको नोट तो शेयर करती हूँ, अगर नोट शेयर नहीं करती तब मुझे एक एक लाइन पढ़ने की जरूरत थी, जो कि खाली टाइम वेस्ट है ओके देखो फाइनल फैक्टर क्या अभी आपका लास्ट बचा है, ठीक है। लास्ट वाला फैक्टर है आपका cis trans isomer of acid, यानी कि अगर आपको कोई कंपाउंड दिया है, अगर वो सिस फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, ट्रांस फॉर्म में भी एग्जिस्ट करता है, तो क्या उस केस में Vibration फ्रीक्वेंसी अफेक्ट होगी? तो देखो जनरली ऐसा बोला जाता है कि अगर आपका कोई एसिड है, जैसे आपने एसिड के केस में सीओ की Vibration फ्रीक्वेंसी निकालेंगे, तो अगर वो एसिड अगर सिस ट्रांस दोनों में एग्जिस्ट करता है तो उस केस में जनरली इस सिस और ट्रांस के बीच में ज्यादा डिफरेंस नहीं आता Vibration फ्रीक्वेंसी में ओके लेकिन कुछ एक्सेप्शनल केस तो हर जगह होते हैं। तो सिमिलरली क्या है, अगर आप सिनेमिक एसिड का सिस ट्रांस कंफर्मेशन मतलब सिस ट्रांस आइसोमर्स देखेंगे तो उस केस में आपको जो सीओ Vibration फ्रीक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा एक्सटेंट पे वरी होते हुए दिखेगी। कैसे? देखो, यह है आपका सिनेमिक एसिड ओके तो ये सिनेमिक एसिड है जो कि सिस फॉर्म में है, क्योंकि दोनों एटम्स आपके सेम साइड है सेम एटम सेम साइड है, लेकिन यहाँ पर को सेम एटम डिफरेंट साइड है तो ये बन गया आपका ट्रांस सिनेमिक एसिड ओके अब आप देखिए यहाँ पर को आपकी जो Vibration फ्रीक्वेंसी है, ये सीओ के लिए आप सॉरी यहाँ पर को अगर आप सी डबल बॉन्ड ओ के लिए Vibration फ्रीक्वेंसी देखेंगे तो यहाँ पर को दोनों के लिए Vibration फ्रीक्वेंसी अलग अलग आएगी। यहाँ पर को आपकी जो आएगी वो है 1705 यहाँ पर को है 1680 ओके तो इन दोनों का डिफरेंस किसकी वजह से हुआ? देखिए यहाँ पर को आप देखो सिस की आपकी ज़्यादा है ट्रांस की आपकी कम है। तो मैंने बोला जनरली तो आपकी सेम होती है अप्रॉक्स तो सेम ही होती है फाइव का डिफरेंस होता या फिर नहीं होता डिफरेंस बट सिनेमिक एसिड एक एक्सेप्शनल केस है तो इसे ध्यान में रखिएगा। इसमें आपकी सिस की Vibration फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है कंपेयर टू ट्रांस ओके अब इसका रीजन क्या है? इसका रीजन मैं आपको बताती हूँ तो देखिए रीजन ये है कि यहाँ पर को जो दो बल्कि ग्रुप है वो आपके सेम साइड में प्रेजेंट है, यहाँ दो बल्कि ग्रुप आपके डिफरेंट साइड में प्रेजेंट है ओके अब आप बोलेंगे बल्कि ग्रुप है तो आपकी बॉन्ड लेंथ क्या होनी चाहिए? बल्कि ग्रुप है, वो एक दूसरे को रिपेल करनी चाहिए और आपकी बॉन्ड लेंथ क्या होनी चाहिए? इंक्रीज होनी चाहिए। बट यहाँ पर को आपने ये कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है, यहाँ पर ये वाला कॉन्सेप्ट लगेगा भी नहीं, क्योंकि वो तो क्या है इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होता है ओके यहाँ पर को आपने क्या देखना है, ये दो बल्कि ग्रुप है, ये बल्कि ग्रुप आपस में एक दूसरे को रिपेल करेंगे, ये बॉन्ड को अफेक्ट नहीं कर रहे, ये एक दूसरे को अफेक्ट कर रहे हैं ओके तो ये बल्कि ग्रुप जब एक दूसरे को अफेक्ट करेंगे तो क्या होगा, एक बल्कि ग्रुप दूसरे को धक्का देगा, दूसरा बल्कि ग्रुप दूसरे को धक्का देगा, जिसकी वजह से आप देखेंगे कि यहाँ पर को जो आपका सीओएच ग्रुप है ना, आपका जो सीओएच ग्रुप है, ये आपका आउट ऑफ़ द प्लेन हो जाएगा। आउट ऑफ़ द प्लेन हो जाएगा, इसका मतलब क्या होगा कि अगर आप यहाँ पर को सी डबल बॉन्ड ओ आप देख सकते हैं यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ एच है देन यहाँ डबल बॉन्ड है तो यहाँ पर को क्या होना चाहिए कंजुगेशन आना चाहिए आना चाहिए ना, यहाँ पर को कंजुगेशन आता तो इसका दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स भी बनते हैं ओके लेकिन आपको पता है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर तब बनते जब सारे के सारे एटम्स एक ही प्लेन पे होते बट यहाँ पर को मैंने क्या बोला, दो बल्कि ग्रुप के बीच में रिपल्शन होने की वजह से आपका ये सीओएच ग्रुप क्या हो जाएगा आउट ऑफ़ द प्लेन जिसकी वजह से ये ग्रुप आपके सी डबल बॉन्ड सी के साथ भी क्या हो जाएगा कंजुगेशन में नहीं आ सकता। अगर कंजुगेशन ही नहीं होगी तो रेजोनेंस तो होने से रही, और अगर रेजोनेंस नहीं होगी तो क्या होगा, आपका जो डबल बॉन्ड है वो आपका क्या सी डबल बॉन्ड ओ है ओके तो रेजोनेंस की वजह से क्या होगा, ये C double bond C single bond O भी हो सकता था, क्योंकि रेजोनेंस में क्या होगा, डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में ही तो कन्वर्ट होगा। तो क्या होगा, देखो डबल बॉन्ड अगर सिंगल में कन्वर्ट होगा तो आप इसे ना पूरा डबल कहेंगे ना सिंगल कहेंगे, आप इसे बोलेंगे पार्शियल ओके तो यहाँ पर को तो कंजुगेशन हो नहीं रहा तो रेजोनेंस नहीं होगा तो आपका सी डबल बॉन्ड ओ क्या होगा, सी डबल बॉन्ड ओ ही रहेगा ना, ये पार्शियल में कन्वर्ट नहीं होगा ओके लेकिन ट्रांस के केस में तो आपका रेजोनेंस होगा। तो यहाँ देखो, यहाँ पर आपके यहाँ भी रेजोनेंस होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, तो पूरा सिस्टम आपका रेजोनेंस में होगा। ओके, क्योंकि आपके सारे एटम क्या है, एक ही प्लेन में है, तो रेजोनेंस होगा, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका जो सी डबल बॉन्ड ओ है एक बार सी सिंगल बॉन्ड ओ हो जाएगा। ओके, तो एक बार सी डबल बॉन्ड ओ हो रहा है, एक बार सी सिंगल बॉन्ड ओ हो रहा है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका ये सीओ बॉन्ड जो होगा वो होगा पार्शियल, यानी कि आप इसे डबल बॉन्ड भी नहीं कहेंगे, सिंगल बॉन्ड भी नहीं कहेंगे, क्योंकि इसकी जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो डबल और सिंगल के बीच में लाई करेगी। ओके, अब आप बताइए ये बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा हुई या डबल वाली ज्यादा हुआ? ऑब्वियस सी बात है डबल वाली। इसी वजह से क्या होगा, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होने की वजह से इसकी Vibration फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी ज्यादा होती है। इतनी चीज क्लियर है। तो ये होता है इसका रीजन कि सिनेमिक एसिड के केस में अगर आप सिस ट्रांस की कंफर्मेशन आइसोमर्स बनाएंगे तो आपका सिस आइसोमर ज्यादा Vibration फ्रीक्वेंसी शो करेगा कंपेयर टू ट्रांस। ये चीज क्लियर है। तो ये आपका लास्ट फैक्टर, इसमें आपको सिनेमिक एसिड ही मिलेगा, cinnamic acid, maleic acid, fumaric acid, ये इनके केस में आपको Vibration फ्रीक्वेंसी वरी होते हुए मिलेगी और आपको कॉन्सेप्ट सबके सेम केस में एक ही मिलेगा। ये है आपका मैलिक एसिड, ये है आपका फ्यूमेरिक एसिड। ओके, तो देखो, देखो आपका मैलिक एसिड जब आपकी सिस फॉर्म में होगा, इसी को आप क्या बोलेंगे, मैलिक एसिड, और अगर ये क्या होगा ट्रांस फॉर्म में चले जाएगा तो ये फ्यूमेरिक एसिड बन जाता है। ओके, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है, दो आपके बल्कि ग्रुप सेम साइड है, बल्कि ग्रुप सेम साइड होने की वजह से इनके बीच में लगेगा स्ट्रेन, स्ट्रेन लगेगा तो आपके atoms out of the plane, out of the plane होंगे तो रेजोनेंस नहीं होगा, रेजोनेंस नहीं होगा मतलब कंजुगेशन नहीं होगा, कंजुगेशन नहीं होगा मतलब रेजोनेंस नहीं होगा, रेजोनेंस नहीं होगा यानी कि आपका सी डबल बॉन्ड अगर सी डबल बॉन्ड ओ अगर आपका डबल बॉन्डेड है तो ये डबल बॉन्ड ही रहेगा। लेकिन फ्यूमेरिक में ऐसा नहीं होगा। फ्यूमेरिक में क्या होगा, यहाँ पर को पूरा कंजुगेशन होगा, कंजुगेशन होगा तो सी डबल बॉन्ड ओ एक बारी के लिए सी सिंगल बॉन्ड ओ में भी कन्वर्ट होगा, जिसकी वजह से हम ये बोलेंगे कि सीओ का बॉन्ड क्या है, पार्शियल है। इसका मतलब इन दोनों के बीच में अगर आप बॉन्ड स्ट्रेंथ चेक करेंगे तो डबल बॉन्ड की बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होनी चाहिए, बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी तो Vibration फ्रीक्वेंसी भी खुद ब खुद ज्यादा होने लगेगी। ओके, इतनी चीज क्लियर है। तो ये हो गया आपका एक और फैक्टर जो।